हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ dhaniye ki panjiri की रेसिपी। तो देखिए, लड्डू गोपाल को भोग लगाया जाता है इसका। लड्डू गोपाल की फेवरेट होती है ये, स्पेशली जन्माष्टमी पर इसका शुभ होता है ना। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने धनिया ले लिया है और धनिए को बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर गोल्डन लूँगी। उसके बाद उसे ठंडा करने के बाद मिक्सी के जार में डालकर दरदरा पीस लेंगे। अभी देखिए ये गोल्डन हो गया है, तो अब इसे हम मिक्सी के जार में डालकर दरदरा होने तक पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं पीसना है, सिर्फ ये दो मिनट में ही पिस जाएगा। तो अभी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये हमारा धनिया तैयार है। तो चलिए मैं बता देती हूँ आपको। ये मैंने ले ली चीनी, ये धनिया ले लिया है पिसा हुआ, और ये ले लिया है मैंने सारे मेवे जो मिक्स करके मैंने पीस लिए थे, और इसमें मैंने थोड़ी सी डाल ली है ajwaine. आपके पास अगर मावा है, मावा डालना चाहते हैं तो आप मावा भी इसमें डाल सकते हैं। तो ये मैंने चीनी ले ली है और इसमें थोड़ा सा डाल दिया है पानी। अब इसे एक तार की चाशनी होने तक हम अच्छे से पका लेंगे। देखिए, पंजीरी जमाने के लिए मैंने एक बर्तन में घी लगा लिया है और अब इस चीनी को हम अच्छे से पका लेंगे जब तक कि एक तार की चाशनी तैयार हो जाती है हमारी। अभी मैं आपको दिखाऊंगी किस तरीके से एक तार की चाशनी हमारी बनती है। ये देखिए, ये अब हमारी चाशनी कलर भी चेंज हो गया है, लगभग तैयार होने वाली है। ये देखिए, इस तरीके से चेक कर लीजिए। जब तार बनने लगे तो गैस को बंद कर दीजिए और इसे दो मिनट तक ठंडा कर लीजिए। देखिए, ठंडा करने के बाद अगर आप इसमें अपने सामान को डालेंगे तो ये जमेगी ज़रूर, बहुत ही अच्छे पीस इसके निकलेंगे। ये मैंने सबसे पहले इसमें सामान डाल दिया है, मेवे मखाने जो मैंने भुने थे, और उसके बाद डाल दिया इसमें धनिया और इसे अच्छे से अब मिक्स कर दूंगी। मिक्स करने के बाद देखिए गैस हमारी बंद है और ये हम हल्का सा ठंडा होने के बाद ही थाली में डालेंगे, क्योंकि ठंडा होने के बाद डालने से क्या फ़ायदा होगा कि ये बिल्कुल भी हमारी जो मिठाई है बिगड़ेगी नहीं, मतलब बिल्कुल अच्छे पीस इसके जमेंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से ये जमकर तैयार होगी। तो ये देखिए, ये काफ़ी टाइट हो गई है। अब इसको हम बर्तन में निकाल लेते हैं। इस तरीके से निकालने के बाद इसे चम्मच से फैला दीजिए अच्छे से और फिर कटोरी की हेल्प से इस तरीके से चिकना कर दीजिए। और अब साथ के साथ ही आप इसके पीस काट लीजिए, क्योंकि ये ठंडा तो हो चुका है। तो ये देखिए, मैं अभी आपको दिखा देती हूँ। पीस आप अपनी पसंद के अनुसार कट कीजिएगा। और ये देखिए कितनी अच्छी जमी है हमारी dhaniye ki panjiri. ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है और लड्डू गोपाल के लिए जन्माष्टमी पर तो स्पेशली इसका विशेष महत्व होता है। और वैसे भी नॉर्मली आप अपने लड्डू गोपाल को घर में भोग लगाने के लिए बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। ये आराम से हफ्ता दस दिन आपकी ख़राब नहीं होती है और ये स्टोर कर सक करके आप रख सकते हैं। तो thank you so much guys, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। तो आप सभी भी ट्राई कीजिए dhaniye ki panjiri.